कभी कभी कुछ लोगों की शिकायत ये होती है कि जैसे उन्होंने रात में दही खाया तो दही खाने से अगले दिन उनका यूरिक एसिड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया और उसको बढ़ने की वजह से उनके जो जॉइंट्स पेन की समस्या थी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई। वहीं अगर दूसरी ओर बात करें तो कुछ लोगों का मानना है कि दही खाना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसके अंदर गुड बैक्टीरिया यानी प्रोबायोटिक्स पाए जाते हैं जो हमारे डाइजेशन को काफ़ी ज़्यादा अच्छा रखता है। दोनों एक दूसरे में अपोजिट चीज़ें हैं, तो आज इन दोनों के विषय में जानेंगे कि क्या दही खाना आपके लिए सेफ है, कब आपको दही खानी चाहिए, किसके साथ में आपको दही मिलाकर नहीं खानी चाहिए, किस ऋतु में दही खाना अच्छा बताया गया है। तो आज इसके विषय में हम बात करेंगे। सो हेलो एवरीवन, मैं Dr. Deepak Kumar, एक आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर, और आज हम बात करेंगे दही के विषय में। देखिए, दही खाना प्राचीन टाइम से ही काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना गया है। जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर गुड बैक्टीरिया यानी एक अच्छे प्रोबायोटिक्स पाए जाते हैं जो आपके डाइजेशन को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देते हैं। एंटीबायोटिक्स लेने के बाद में जो आपकी गुड बैक्टीरिया किल होते हैं, जिसकी वजह से आपको डाइजेशन रिलेटेड इशू आते हैं, आपकी भूख मर जाती है, आपको खाना अच्छा नहीं लगता है, आपका पाचन तंत्र खराब हो जाता है, तो उसके लिए अच्छा माना जाता है कि आप तुरंत उसके बाद दही का इस्तेमाल करें। दही खाने से आपके गुड बैक्टीरिया बनेंगे और आपका डाइजेशन धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग होकर आपको भूख भी लगना स्टार्ट हो जाएगा। बट आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है कि क्या आपको दही में मिलाकर नहीं खाना है। जैसे हमारे भारत में काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में है कि हम दही के साथ में नमक या चीनी मिलाकर खाते हैं। कुछ लोगों को आदत है कि वो दही में नमक डालकर खाते हैं, कुछ को आदत है कि वो दही में चीनी डालकर खाते हैं। बट नमक और चीनी अपने आप में एक प्रोसेस फूड है, वो काफ़ी ज़्यादा प्रोसेसिंग के बाद तैयार किए जाता है, काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स मिला के जो चीनी को तैयार किया जाता है। तो अगर आप उस प्रोसेस्ड फूड को दही के अंदर मिलाते हैं तो इससे आपको फ़ायदे नहीं, इससे आपको नुकसान मिलेंगे। आपको स्किन डिसऑर्डर हो सकते हैं, आपको एसिडिटी हो सकती है, आपका डाइजेशन ख़राब हो सकता है, आपको हेयर फॉल की समस्या हो सकती है, आपका यूरिक एसिड बढ़ के आपका जो अर्थराइटिस या फिर जॉइंट पेन की समस्या है वो आपको हो सकती है। तो दही में आपको ऐसे प्रोसेस्ड फूड नहीं मिलाकर खाने चाहिए। दूसरा जो देखा जाता है कि दही के अंदर खीरे का रायता जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद है लोगों को और लोग उसमें मिलाकर खाते भी हैं। जो खीरे की तासीर यानी पोटेंसी यानी उसका वीर्य जो बताया गया है वो आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ठंडा होता है। और दही, आप लोग समझते हैं कि दही ठंडी तासीर की होती है, गर्मियों में दही खाना आपके लिए अच्छा होता है, but this is not true. आपकी जो दही होती है वो गर्म होती है, गर्म उसकी पोटेंसी है, गर्म उसकी तासीर है, गर्म उसका वीर्य है। तो आपको ये नहीं समझना है कि दही की जो तासीर है ठंडी है। इसलिए काफ़ी ज़्यादा को दिक्कत होती है कि जब वो गर्मियों में उसको ठंडी समझ कर खाते हैं तो उनको स्किन रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज आ जाते हैं, उनकी बॉडी में एक हीट जनरेट हो जाती है, उनकी बॉडी में पित्त बढ़ना शुरू हो जाता है और उससे रिलेटेड उनको बीमारियां होने लगती है। क्योंकि जो सही समय बताया गया है वो बताया गया है हेमंत और शिशिर ऋतु, यानी आपका सर्दियों का टाइम, सर्दियों का जो टाइम है उस समय अगर आप दही खाएंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसलिए आपको सर्दियों के टाइम दही खाना चाहिए। गर्मियों में दही खाना आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। इससे आपकी बॉडी में पहले से मौजूद हीट इतनी होती है, ऊपर से आप दही खाते हैं जिसकी तासीर गर्म है, तो आपको स्किन डिसऑर्डर काफ़ी ज़्यादा होने लगते हैं, आपको एसिडिटी की समस्या होने लगती है। कभी-कभी आपका पित्त इतना बढ़ जाता है जिसको आपकी स्किन के ऊपर जो रैशेज आ जाते हैं दही खाने से, जिसको आप पित्त उछलना कहते हैं, तो वो आपको समस्याएं होने लगती है। कुछ लोगों को हेयर फॉल की समस्या होने लगती है। क्यों? क्योंकि दही की जो तासीर है वो गर्म है और आपको गर्मियों में इसको नहीं खाना चाहिए। हमारी आदतें होती हैं गर्मियों में खाने की, बट वो सही नहीं है। दूसरा, आपको दही कभी भी रात में नहीं खाना है। क्यों? क्योंकि रात के टाइम आपका कफ ज़्यादा बढ़ेगा, आपका डाइजेशन स्लो हो जाता है, उसका मेटाबॉलिज्म जो होता है वो स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से आपका जो डाइजेशन है वो प्रॉपर नहीं हो पाता और आपका कफ बढ़ने की वजह से हो सकता है सुबह आपका गला ख़राब हो जाए या फिर आपको साइनस की समस्या हो जाए या फिर आपका पेट खराब हो जाए। तो इसलिए आपको रात में दही अवॉइड करना है, आपको दही नहीं खाना है। दूसरा, कुछ लोगों की आदतें हैं कि वो कुछ रेसिपीज़ तैयार करते हैं जिनमें दही का इस्तेमाल शायद किया जाता है उनको टेस्टी बनाने के लिए, तो आप उसको अगर हीट के कॉन्टेक्ट में लाते हैं, उसको गर्म करते हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी भारी पड़ सकता है, आपको फूड पॉइजनिंग तक हो सकती है। तो दही को आपको गर्म करके भी नहीं खाना है। ऑल्दो दही खाना आपके लिए अच्छा है क्योंकि प्रोबायोटिक्स इसमें सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, आपके डाइजेशन को सही करता है, बट आपको एक तो ऋतु देखनी है कि आपको किस ऋतु में खाना चाहिए और क्या चीज़ें आपको उसमें मिलाकर नहीं खाना चाहिए, तो आप दही ले सकते हैं। सो ये था आज की इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अगर आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।